एफ़ आपका टू से सेवन से लेकर के ज़ीरो से इन्फाइनाइट तक दिया है डोमेन और रेंज दी हुई है बी है continuous and differentiable function then the value of this देखो, ये जो लिखा हुआ है ना, इसको मैं ऐसा लिख सकता हूँ क्या? एफ़ ऑफ़ सेवन का क्यूब एफ़ ऑफ़ टू का cube a cube minus b cube upon में थ्री ये लिखा हुआ है, ठीक है? यहाँ पे आप क्या करो, अपनी तरफ़ से एक फ़ंक्शन डिफाइन करो जी एक्स जो कि होगा आपका एफ़ एक्स का क्यूब ठीक है? Continuous and differentiable function then the value of this where c belongs to two to seven c कहाँ से कहाँ तक बिलोंग कर रहा है? टू से सेवन में बिलोंग कर रहा है। तो अब यहाँ पर मैं क्या करता हूँ? जी डैश ऑफ़ सी अगर मैं निकालना चाहूँ जी डैश ऑफ़ सी अगर मैं निकालना चाहूँ तो क्या होगा वो? एफ़ ऑफ़ सेवन का क्यूब एफ़ ऑफ़ टू का क्यूब अपॉन में सेवन माइनस टू फाइव ठीक है? ये बात क्लियर है? अब देखो यहाँ पर थ्री पड़ा हुआ है, यहाँ पर भी थ्री पड़ा हुआ है तो मैं यहाँ पर एक थ्री से डिवाइड कर देता हूँ, यहाँ पर भी एक थ्री से डिवाइड कर देता हूँ। ठीक है? या थ्री से डिवाइड मत करो, इसको अभी रहने दो, थ्री से डिवाइड मत करो। ठीक है? तो जी डैश ऑफ़ सी आ गया मेरे पास। अगर जी डैश ऑफ़ सी मेरे पास आ चुका है तो मैं क्या करता हूँ, सबसे पहले जी डैश ऑफ़ एक्स निकालता हूँ, ठीक है? जी डैश ऑफ़ एक्स निकालूँगा मैं तो मेरे को क्या मिलेगा कि g dash of x three times f of x का स्क्वायर इंटू में एफ़ डैश ऑफ़ एक्स। तो इसके अंदर सी पुट करो अब आप, ठीक है? इसके अंदर सी पुट करो तो जी डैश ऑफ़ सी ये कितना होगा? Three times f of c, three times f of c का स्क्वायर इंटू में एफ़ डैश ऑफ़ सी, ठीक है? तो जी डैश ऑफ़ सी की जगह पर वैल्यू पुट करो ये वाली कि three times f of c का स्क्वायर इंटू में एफ़ डैश ऑफ़ सी, ठीक है, equal to f of seven का cube minus f of two का क्यूब अपॉन में फाइव। ये बात क्लियर है? अब आपको क्या करना है, आपको ये करना है कि थ्री पड़ा हुआ था ना हमारे पास यहाँ पे, तो इस थ्री को नीचे भेज दो। तो जैसे ही इस थ्री को नीचे भेजोगे, इस फाइव को ऊपर भी भेजना पड़ जाएगा आपको, तो यहाँ पे फाइव आ जाएगा, यहाँ पे थ्री आ जाएगा। तो हमसे वैल्यू पूछिए इसकी, ठीक है, इसकी वैल्यू पूछिए ना हमसे, तो आ गया हमारे पास एफ ऑफ़ सेवन का cube minus f of two का क्यूब किसके बराबर है, फाइव टाइम्स एफ़ सी का whole square, five times f c का whole square into f dash c, five time f c का whole square into f dash c, ठीक है, ये आ गया हमारे पास करेक्ट सी ऑप्शन।